इसे लोगों को परेशान कर दिया है जिन्नोंने हमेशा सिर्फ अपने राजनितिक हीतों के लिए काम दिया सदी बदल गई है लेकिन उनकी सोच नहीं बदल गई हैं सोच भी बदलनी है और नई सदी के हिसाब से देश को भी बदल करके बनाना है आज जब ऐसे लोगों द्वारा बनाए बिचोनियों और दलालों के तंत्र पर प्रहार हो रहा है तो जड़ा बोखला रहे हैं बिचोनियों को बड़ावा देने वालों ने देश के किसानों के इस्तिती क्या कर दीती ये हिमाचल के लोग भी बनी बाती जानते हैं ये आपको भी पता है कि हिमाचल देश के सबसे बड़े फल उत्पादक राज्यों में से एक है यहां के टमाटर मस्रुम जैजी सब्जियां भी अनेक शहरों की जरूरतों को पुरा करते हैं लेकिन सिती क्या रही है कुल्लू का शिमला का या किन्दोर का जो सेब किसान के बांग से 40-50 रुपिय कीलो के हिसाब से निकलता है वो दिल्ली में रहने वालों के घरों में करीब परी 100-500 रुपिय तक पहुंचता है बीच का लगब सो रुपिय का जो हिसाब है न वो कभी किसान को मिला न कभी वो खड़िजार को मिला जो गया कहा किसान का भी नुक्षाम और सहर में लेकर के खरीद करने वाले का भी नुक्षाम यही नहीं यहां के बागमान साथी जानते हैं कि सेव का सिजन जैसे जैसे पीक पर जाता है तो कीमत धड़ाम से गीर जाती है इस पे सबसे अधिक मार ऐसे किसानों पर पड़ता है जिन के पास छोटे बगीचे है साथियों क्रिशी सुधार कानूनों का विरोध करने वाले कहते हैं कि यतास्तिती पनाये रखो पिछली सदी में जीना है जीने दो लेकित देश आज परिवर्तन के लिए प्रतिवद्द है और इसलिए ही क्रिशी खेत्र के विकास के लिए कानूनों में एटियासिक सुधार किया गया और ये जो सुधार है वो उन्होंने भी पहले सोचे थे वे भी चाहते थे सोच तो उनकी भी थी हमारी भी फुल स्टॉप कौमा के साथ वो ही है लेकिन उनमें हिम्मत की कमी थी हमारे में हिम्मत है उनके लिए चुनाव सामने थे हमारे लिए देश सामने है हमारे लिए हमारा देश का किसान सामने है हमारे लिए हमारे देश का किसान का उजबल बविश्य सामने है और इसलिए हम फैसले ले करके आगे किसान को ले जाना चाहिए अगर हिमाचल के छोटे छोटे भागवाद किसान समू बना कर अपने सेफ दूसरे राज्यों में जाकर सीधे बेचना चाहे तो उन्हें वो आजादी मिल गई है हाँ अगर उनको स्थानीय मंडी में फाइदा मिलता है पहले की ववस्ता से फाइदा मिलता है तो वो विकल्प तो है यह है उसको किसी ने खतम नहीं किया है यानि हर प्रकार से किसानों बागवानों उन्हें सब को लाग पहुंचाने के लिए ही ये सुधार किये गए साथ यों केंदर सरकार किसानों की आए बढ़ाने खेती से जुड़ी उनकी छोटी छोटी जरुपतों को पूरा करने के लिए प्रतिबता है पी एम किसान सम्मान रिज़ी के तहट देश के लगवा सबादस करोड किसान उन परिवारों के खाते में अब तक करीब करीब एक लाग करोड रुपिय जमा किये जा चुके सवा दस करोड से उपर इसमें उनको दे चाहिए महास की बिठा दीजी उनको बिठा दीजी बिठा दीजी बिठा दीजी हमारी जो मेडिकल टीम होगी जना उनको फाम पर लगाई है इसमें हिमाचल के सबाद नौ लाग किसान परिवारों के बैंक खाते में भी लगभग एक हजार करोड रुपिय जमा किये गए कल पना कीजिए अगर पहले की सरकारों के समय एक हजार करोड रुपिय का कोई पैकेज इमाचल के लिए गोसित होता वो पैसा पता नहीं कहां कहां किस किस के जेब में पहुंच जाता उस पर राजनीतिक स्रेल नेने की कितनी कोशिशे होती लेकिन यहां छोटे किसानों के खाते में ये रुपिय चले गए और कोई हो है